फ्रेंड्स वेलकम. कैसे हैं आप सब? आशा है आप सभी स्वस्थ होंगे। ये रीडिंग सभी लोगों के लिए है जो अपने हस्बैंड या फिर wife के बारे में जानना चाहते हैं कि वो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं और क्या feel कर रहे हैं। रीडिंग टाइमलेस है, जब भी देखेंगे रेजोनेट करेगी। साथ ही में जनरल है, कलेक्टिव है, सभी साइंस के लिए है, ज़रूरी नहीं है सबसे करें। दो कार्ड्स हैं यहाँ पर, आपको अपनी इंट्यूशन से अपने हस्बैंड और अपने wife का नाम लेकर एक कार्ड को चूज़ करना है। सभी रिलीजन, सभी कम्युनिटी, सभी लोगों के लिए ये रीडिंग है, कोई भी इसे देख सकता है। I hope आप लोगों ने अपना कार्ड चूज़ कर लिया होगा। जिन्होंने ये वाला कार्ड चूज़ किया है द एम्परर, aapke husband और wife आपको लेकर ना बहुत पॉजिटिव हो रहे हैं, इस रिश्ते में ग्रोथ चाहते हैं, एक एक्शन जो बहुत टाइम से लेने के बारे में सोच रहे हैं फाइनली लेना चाहते हैं। आपके रिश्ते की, आपकी घर गृहस्थी की रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाना चाहते हैं, मैच्योरली इस रिश्ते में आना चाहते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ईगो और एटीट्यूड से ऑपरेट पे कर रहे हैं, जिसकी वजह से चाह तो रहे हैं लेकिन ना एक्शन नहीं ले पा रहे हैं। इनकी ईगो, इनके एटीट्यूड, इनका थोड़ा सा लाइक होता है कि मैं क्यों एक्शन लूँ या फिर मैं क्यों झुकूँ, उस वाइब्रेशन ने इनको रोक के रखा है। जिन्होंने कार्ड नंबर टू चूज़ किया है, आपके लिए आया है इनोसेंस का कार्ड। आपके हस्बैंड और wife ना आपको लेकर बहुत इमोशनल हो रहे हैं, पॉजिटिव हो रहे हैं, सेंसिटिव हो रहे हैं, आपको मिलना चाहते हैं, आपको बात करना चाहते हैं, आपके कनेक्शन में दोबारा से आना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पर उनके घर वाले उनको रोक रहे हैं, थोड़ा सा मैनिपुलेट कर रहे हैं, उन पर दबाव डाल रहे हैं, जिसकी वजह से वो चाहकर भी आपकी तरफ नहीं बढ़ पा रहे, क्योंकि उनके जो घर वाले हैं ना, उनके सामने वो मजबूर हो जाते हैं और उनके अगेंस्ट जाकर वो एक्शन नहीं ले पाते। तो ऐसी वाइब्रेशंस आ रही हैं। तो ये थी फ्रेंड्स आप लोगों के लिए रीडिंग, होप रेजोनेट की होगी, पसंद आई होगी। अगर की है तो please do like, share and comment. Thank you so much for watching. क्योंकि जिन्होंने पाइल नंबर टू चूज़ किया है, मैं देख पा रही हूँ कि आपके पर्सन अपनी फैमिली की बहुत ज़्यादा सुनते हैं। May God bless you. Bye for now, take care.